दोस्तों, आपका मैं फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SHISHIR YouTube वाला पे। दोस्तों, तो जैसा कि मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि DSSSB PRT की और टीजीटी पीजीटी की हिंदी की जो सब्जेक्ट है पेपर वन का, वो मैं मैंने ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है आपके अपने इसी यूट्यूब चैनल पे शिशिर यूट्यूब वाला पे दोस्तों। और सबसे पहले मैं तहे दिल से आपका धन्यवाद करना चाहता हूं दोस्तों कि आप लोग इतना प्यार दे रहे हैं इस चैनल को। मतलब धीरे धीरे हमारी फैमिली 150 की होने वाली है और बहुत अच्छा लग रहा है, मोटिवेटेड फील हो रहा है मुझे। और ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए। मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही कंटेंट, बेहतर कंटेंट, बेहतरीन कंटेंट आपके लिए बहुत सहज और बहुत सरल भाषा में, बिना घुमाए चीज़ों को, आसान भाषा में मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगा चीज़ों को। और DSSSB PRT की और टीजीटी पीजीटी की हिंदी के जो सब्जेक्ट हैं वो मैंने ऑलरेडी एकदम according to syllabus PRT का मैं कंप्लीट करा रहा हूँ। तो पहला टॉपिक है संज्ञा, उसको मैंने ऑलरेडी कंप्लीट करा दिया, जिन्होंने नहीं देखा जाके उस वीडियो को देख लें। और दूसरा टॉपिक आज हम स्टार्ट करने वाले हैं सर्वनाम और सर्वनाम के भेद। ठीक है, हमारे सिलेबस में लिखा है, बहुत प्यारा सा छोटा सा, तो हम लोग इसको बहुत सहज और बहुत सरल भाषा में चीज़ों को कंप्लीट करेंगे दोस्तों। <clears throat> तो चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं सर्वनाम। ठीक है, तो पहले देखते हैं सर्वनाम कहते किसको हैं दोस्तों। तो संज्ञा के स्थान पर, किसके स्थान पर? संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। ठीक है, हम चाहते हैं तो इसको किताबी भाषा में, कीड़े वाले भाषा में लिख सकते हैं। ठीक है, ऐसे नहीं, किताबी भाषा बहुत अच्छी होती है, ठीक है, बट वो पढ़ देखने में और सुनने में बहुत अच्छी लगती है। ठीक है, बट समझने में अपनी भाषा सबसे आसान और सबसे सरल होती है। ठीक है, <clears throat> तो इसीलिए मैंने ऐसी चीज़ें लिखी हैं जो मतलब समझ में आए आपको। ठीक है, बहुत आसान भाषा में समझ में आए, घिसी पिटी चीज़ें नहीं लिखी हैं। सीधी सी मतलब भाई सर्वनाम क्या होता है, संज्ञा के स्थान पर जो भी शब्द यूज होते हैं, जो सब प्रयोग होते हैं, उन्हें सर्वनाम कहते हैं। ठीक है, मैंने सीधा सिंपल भाषा में लिख दिया इसमें। ठीक है, तो आशा करता हूँ कि आपको परिभाषा समझ में आ जाएगी। ठीक है, दूसरी चीज क्या लिखा है देखते हैं, संज्ञा की पुनरुक्ति को दूर करने के लिए, पुनरुक्ति को दूर करने के लिए सर्वनाम का प्रयोग। संज्ञा की पुनरावृत्ति होती है ना, बहुत बार बार रिपीट ना हो, उसकी पुनरुक्ति को दूर करने के लिए किसका प्रयोग होता है, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, ये कहीं पूछा था, मैंने देखा पीसीएस में क्वेश्चन पूछा था कि सर्वनाम का प्रयोग क्यों होता है। ठीक है, तो संज्ञा की पुनरुक्ति को दूर करने के लिए। ठीक, तो चलिए देखते हैं सर्वनामों की कुल संख्या। यहाँ पे लिखा हो सर्वनामों की कुल संख्या कितनी है, ग्यारह है। ठीक है, सर्वनाम की जो कुल संख्या कितनी है दोस्तों, ग्यारह है। रट लीजिए, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सर्वनाम की कुल संख्या कितनी है। ठीक है, जैसे आप, ठीक है, मैं, तुम, यह, वह, मैं, तुम, आप, यह, वह, कौन, क्या, जो, सो, कोई, कुछ। ठीक है, क्या क्या हो गया, मैं हो गया एक, तू हो गया, आप हो गया तीन, यह हो गया चार, वह हो गया पाँच, कौन हो गया छह, क्या हो गया सात, जो हो गया आठ, सो हो गया नौ, कोई होगा ग्यारह, कुछ हो गया बारह। ठीक, बारह कैसे हो गया, अच्छा आप नहीं है। ठीक है, मैं, तू, यह, वह, दो, दो, चार, तीन, सात, एक, आठ, एक, नौ, एक, दस, ग्यारह। ठीक है, तो ऐसे ही हमको देखना है। ठीक।
ग्यारह होते हैं। सर्वनामों की कुल संख्या कितनी हो गई? ग्यारह हो गई। मैं, तू, आप, यह, वह, कौन, क्या, जो, सो, कोई, कुछ, ठीक। तो चलिए अब सर्वनाम के भेद देखते हैं। एक छोटा सा परिभाषा हमने देखा और जो जी कंटेंट, जो ऑथेंटिक कंटेंट है, मतलब जो इम्पोर्टेंट है आपके फैक्ट, उसको भी हमने यहाँ शामिल किया है। तो चलिए अब छोटा सा प्यारा सा अगला टॉपिक है हमारा सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के भेद को देखते हैं, ठीक है। सर्वनाम के छह भेद होते हैं, ठीक है। पहला हो गया पुरुषवाचक, ठीक है। पुरुषवाचक सर्वनाम, इसमें तीन होते हैं, उत्तम, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष, ठीक है। उत्तम पुरुष में क्या आता है? मैं, ठीक है, वक्ता या मैं, ठीक है। मध्यम पुरुष में श्रोता आता है तू, ठीक है। तो उत्तम पुरुष में मैं आता है, मध्यम पुरुष में श्रोता आता है तू, अन्य पुरुष में क्या आता है? अन्य पुरुष आते हैं, ठीक है। दूसरा है निश्चयवाचक सर्वनाम, ठीक। दूसरा क्या है हमारा? निश्चयवाचक सर्वनाम, ठीक है। जैसे यह वह हो गया, ठीक है। अनिश्चयवाचक सर्वनाम तीसरा हो गया हमारा, इसमें क्या आता है? कोई कुछ हो गया, ठीक है। चौथा है प्रश्नवाचक सर्वनाम, इसमें क्या आएंगे आपको समझ में आता है, प्रश्नवाचक नाम से ही समझ में आ जाएगा कि कौन क्या, ठीक है। पांचवा है संबंधवाचक, जो सो जो संबंध को बनाए, ठीक है, संबंधवाचक। छठवां है निजवाचक सर्वनाम, तो निजवाचक सर्वनाम में क्या आएगा? आप, आप क्या हो गया? निजवाचक सर्वनाम, ठीक है। ये देख लिया। चलिए अब इनके बारे में एक एक से बारी बारी से डिटेल में देखते हैं दोस्तों। पहला हमारा पुरुषवाचक सर्वनाम, ठीक है। पुरुषवाचक सर्वनाम किसको कहते हैं? जिस शब्द के द्वारा वक्ता या लेखक, पाठक, श्रोता अथवा किसी अन्य के लिए प्रयुक्त हो, वह पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाता है। क्या? एकदम आसान भाषा में देखिए, जिस शब्द के द्वारा वक्ता या लेखक, पाठक या श्रोता, ठीक है, किसके तो किसके लिए उपयोग होता है इसका? श्रोता हो गया सुनने वाला, वक्ता बोलने वाला, लेखक हो गया और पाठक, ठीक है, किसी अन्य के लिए प्रयुक्त हो वह पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाता है, ठीक है। पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद होते हैं, ठीक है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है, बहुत डिटेल में चीजें मैंने ली हैं और बहुत आसान भाषा में, ठीक है। तो पहला क्या हो गया, मैंने ये ऑलरेडी बताते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष, ठीक है। उत्तम पुरुष में कौन आते हैं? जिस सर्वनाम का प्रयोग बोलने वाला अपने लिए करे, जैसे मैं बोल रहा हूँ अपने लिए कर रहा हूँ कोई प्रयोग सिर्फ, उसे उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, ठीक है, मैं वहां जाता हूँ तो मैं अपने लिए यहाँ प्रयोग कर रहा हूँ ना, तो ये क्या हो गया? उत्तम पुरुष हो गया, ठीक है। इतनी सरल भाषा में देखिए मैं चीजों को समझा रहा हूँ आपको। उसके बाद देखते हैं दूसरा है मध्यम पुरुष, ठीक है। मध्यम पुरुष किसको कहते हैं, आइए देखते हैं। जिस सर्वनाम का प्रयोग बोलने वाला सुनने वाले के लिए करे, जैसे मैं और मैं हूँ यहाँ पे बोल रहा हूँ और आप सुन रहे हैं, ठीक है, तो मैं आपके लिए जो शब्द प्रयोग कर रहा हूँ उसे मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। जैसे तुम, ठीक है, तो ये मैं आपके लिए दूसरे के लिए यूज कर रहा हूँ, ठीक है।
जो सुन रहा है उसके लिए प्रयोग कर रहा हूँ, ठीक। तो यहाँ तू का मतलब <laughs> गलत मत लीजिएगा, मतलब यहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ इसलिए ऐसा लग रहा है, ठीक है। तो दिल से मत, दिल पे मत लीजिएगा कोई बात, बाकी बुरा नहीं लगेगा कोई चीज़, इतने प्यार से मैं समझा रहा हूँ, ठीक है। तीसरा है अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। तीसरा क्या है? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस। जिस सर्वनाम का प्रयोग बोलने वाला सुनने वाले के अतिरिक्त किसी अन्य के लिए करता है, जैसे मैं और आप, मैं बोल रहा हूँ, आप सुन रहे हैं, ठीक है, तो ये किसके लिए हो गया? इसके अलावा, मतलब मैं और आपके अलावा किसी अन्य व्यक्ति के लिए जब कोई कोई चीज़ यूज हो तो उसे अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, वे, मैं, वे, मैं, वे, ठीक है, जैसे क्या मैं, वे, ठीक है, ये वे, ये वे, ये वे, ठीक। चलिए अब दूसरा देखते हैं निश्चयवाचक सर्वनाम। निश्चयवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं दोस्तों? जिस शब्द से किसी व्यक्ति या वस्तु की ओर निश्चय पूर्वक संकेत हो उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। मतलब किसी व्यक्ति हो गई, कोई वस्तु हो गई, जब उसकी तरफ एक निश्चय संकेत हो कि ठीक है वही है, तो निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं उसको। जैसे ये कलम हो गई, भाई ये मैं इसको, इस कलम को कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ शिशिर यूट्यूब वाला कह रहा है कि ये कलम मेरी है, ठीक है, ये यह मेरी कलम है, तो मैं अपने लिए कह रहा हूँ ना, ये निश्चित है कि यह मेरी ही कलम है, ठीक है, यहाँ पे कोई आशा ही नहीं है कि दूसरे के लिए मैं प्रयोग करूँ, तो ये क्या हो गया, यह निश्चयवाचक सर्वनाम हो गया, ठीक है। अब जैसे वहाँ देखिए ये गाय है, ठीक है, ये मान लीजिए गाय हो गई, ठीक, ये गाय हो गई प्यारी सी छोटी सी बच्चे की तरह, ये क्या हो गई गाय। अब मैं कह रहा हूँ यह गाय, अब जैसे मान लीजिए आप लोग देख रहे हैं इसमें से किसी का नाम हो गया अमित हो गया, ठीक है, यह गाय अमित की है, ठीक है, तो यह गाय अमित की ही है, यहाँ निश्चय है कि मैंने नाम संकेत किया है कि यह गाय अमित की है, ठीक है, ठीक। आपको उम्मीद करता हूँ निश्चयवाचक सर्वनाम कम एकदम अच्छे से प्यारे से एकदम सहज भाषा में मैं कंप्लीट करा रहा हूँ चीज़ों को, और बहुत अच्छी तरीके से आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। इसमें देखते हैं क्या लिखा है। जिस शब्द से किसी व्यक्ति या वस्तु का निश्चय पूर्वक संकेत न हो, जैसे उसमें निश्चय था, इसमें निश्चय पूर्वक संकेत न हो, ठीक है, उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे भैया अब देखिए एकदम आसान भाषा में, कोई आ रहा है, ल अब कोई आ रहा है, कौन आ रहा है भैया? गाय आ रहा है, भैंस आ रहा है, आदमी आ रहा है, अमित आ रहा है, सुशील शिशिर यूट्यूब वाला आ रहा है, कौन आ रहा है कुछ पता है? नहीं पता है ना, निश्चय नहीं है ना, तो निश्चय नहीं है, जहां निश्चय नहीं हम वहां क्या ठोक देंगे, अनिश्चयवाचक, ठीक है, अनिश्चयवाचक, ठीक, यहाँ ठोक देंगे ऐसे ही। कुछ आम दे दो, भाई कुछ आम देना है, अरे नंबर बताओ कितना देना है, पता ही नहीं है, ला टोकरी भर के लो, बोरी भर के लो, आम लो, तो यहाँ कुछ नहीं पता है दोस्तों, तो यहाँ पे क्या हो गया, ये क्या हो गया? अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं अपने संबंधवाचक सर्वनाम पे दोस्तों। तो संबंधवाचक सर्वनाम किसको कहते हैं? परस्पर एवं दूसरी बात का संबंध बतलाने के लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग किया जाता है उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। किसी के बीच में संबंध, परस्पर या दूसरी बात का संबंध, किसी दूसरी बात को कह रहे हैं, जैसे मैं आपसे कोई बात कह रहा हूँ तो उसके बीच में जब हमें संबंध बनाना हुआ, ठीक है, तो वहाँ पे जब जो शब्द प्रयोग किए जाते हैं, जिस सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है, उन्हें क्या कहते हैं? संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। तो क्या कहेंगे सीधा सरल भाषा में, परस्पर, परस्पर एवं दूसरी बात का संबंध बतलाने के लिए, ठीक है, जिन सर्वनामों का प्रयोग किया जाता है उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जो सो हो गया, ठीक है, जो सो क्या करते हैं, ये संबंध स्थापित करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हो गया प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक जैसे अपने नाम से ये सब कुछ प्रदर्शित कर रहा है, प्रश्नवाचक प्रश्न पूछेगा। जो सर्वनाम संज्ञा शब्द के स्थान पर तो आते ही हैं, किंतु वाक्य को भी प्रश्नवाचक बनाते हैं। देखिए संज्ञा के स्थान पे आते हैं, ठीक है, संज्ञा के स्थान पे तो आते ही हैं, बट ये जो शब्द वाक्य होता है उसको भी प्रश्नवाचक बना देते हैं, ठीक है, वैसे प्रश्नवाचक बना देते हैं, तो वे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे एकदम मैंने कहा ना आसान है, कौन, क्या, क्यों, ठीक है, ये सब प्रश्नवाचक सर्वनाम हो गए, ठीक, एकदम सरल भाषा में, सहज भाषा में, ठीक। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट किसके बारे में हम देखते हैं, निजवाचक सर्वनाम, ठीक है। तो आइए निजवाचक का भी हम लोग पोस्टमार्टम करते हैं, एकदम आसान भाषा में ऑपरेशन कर देते हैं इसको भी ठीक करके। जहां अपने लिए आप शब्द, अपना शब्द तथा अपने आप शब्द का प्रयोग हो, वहां निजवाचक सर्वनाम होता है। अपने लिए यार, अपने लिए हम कोई चीज जब प्रयोग करें, ठीक है, अपने लिए आप करें, अपना शब्द, ठीक है, अपने आप के लिए करें, तो वहां निजवाचक सर्वनाम होता है, ठीक है। जैसे आप हो गया, ठीक, आप क्या है, निजवाचक सर्वनाम हो गया। सर्वनाम के विशेष प्रयोग, ठीक है, यहाँ विशेष प्रयोग हम लोग देखते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट है, यहीं से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, एक दो नंबर के पक्का है आने, ठीक है। आइए देखते हैं, जैसे आप, वे, ये, हम, तुम शब्द बहुवचन के रूप हैं, लेकिन आदर प्रकट करने के लिए इनका प्रयोग एक व्यक्ति के लिए भी होता है, ठीक है। आप हो गए, वे हो गए, ये हो गए, हम हो गए, तुम हो गए, सब ये सब बहुवचन के रूप हैं, लेकिन सम्मान, आदर प्रकट करने के लिए इनका प्रयोग एक व्यक्ति के लिए भी होता है, ठीक है, किसी एक व्यक्ति के लिए। दूसरा देखते हैं क्या है कि आप शब्द स्वयं के अर्थ में भी प्रयुक्त होता है, जैसे मैं यह कार्य आप ही कर लूंगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि आप शब्द स्वयं के अर्थ में भी प्रयुक्त होता है, जैसे मैं यह कार्य अपने आप ही कर लूंगा या आप ही कर लूंगा, ठीक, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट था। तो आगे से हमारी क्रिया आ जाएगी, तो उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करूंगा। छोटा-छोटा टॉपिक धीरे-धीरे वीडियो में, छोटे-छोटे वीडियो में आपका देखिए साइकोलॉजिस्ट ये कहते हैं कि किसी एक अगर कंसंट्रेशन से कोई पढ़ता है तो वो 40 से 45 मिनट से ज़्यादा अपने कंसंट्रेशन को नहीं लगा सकता, ठीक है। तो इसीलिए मैं छोटे-छोटे वीडियो बता रहा हूँ, उससे आपका डाटा भी बचेगा और आप एकदम सहज और सरल मस्त से वीडियो को देख भी सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए मैं ऐसे वीडियो बना रहा हूँ छोटे-छोटे। चाहूँ तो मैं इस वीडियो के ऊपर लेक्चर देके बहुत सारे कंटेंट कंटेंट डाल के इसमें इधर-उधर की बातों में घुमा के आपको वीडियो को लंबा खींच सकता हूँ उसके लिए, लेकिन मेरा मकसद ये नहीं है। मेरा मकसद है कि आपको चीज़ें समझ में आनी चाहिए, ठीक है। तो इसलिए मैं इतने सरल और सहज भाषा में आपको समझा रहा हूँ लिख के, परिभाषा को अपने शब्दों में लिख के, ठीक है। और आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए। वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अगर कोई भी इशू है तो अपना कमेंट में पोस्ट करिए, मैं उस इशू को रिजॉल्व करूँगा, कोशिश करूँगा। और कोई गलतियाँ होती है तो माफ़ करिएगा। बाकी ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। जिनका K V S P R T में नहीं हो रहा है तो हताश ना होइए। DSSSB की वैकेंसी आने वाली है, उसकी प्रिपरेशन करते रहिए आप लोग, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे नई जोश और नई ऊर्जा के साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल SHISHIR यूट्यूब वाला पे दोस्तों। तो जय हिंद, जय भारत।